आज हम जानेंगे कि कैसे हम बेली फैट को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। बेली फैट तीन तरह का होता है, lifestyle induced belly fat, hormonal belly fat और जेनेटिक बेली फैट। तो चलिए जानते हैं इन सभी तरह के बेली फैट के बारे में और आप इनको कैसे कम कर सकते हैं। Number one, lifestyle induced belly fat. खराब लाइफस्टाइल की वजह से बढ़ने वाले बेली फैट की गिनती पिछले 10-15 सालों में बहुत ज़्यादा हो रही है और इसके बारे में सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि मेट्रो सिटीज़ में ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और हमारी सोसाइटी के वेल्दी लोगों में यह लोअर और मिडिल क्लास के लोगों के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है। इसलिए आज के समय में लाइफस्टाइल इंड्यूस्ड बेली फैट बढ़ता जा रहा है। तो चलिए समझते हैं कि इसमें क्या कारण है और आज से सालों पहले प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा क्यों नहीं थी जितनी आज हो गई है। क्या आप जानते हैं कि क्या आप जानते हैं कि ह्यूमन ईटिंग पैटर्न का एवोल्यूशन कैसे हुआ? बता दें कि हमारे एंसेस्टर्स फीस्ट और फेमिन ईटिंग पैटर्न को फॉलो करते थे। मतलब उन्हें कुछ खाने को मिलेगा, नहीं मिलेगा, या क्या मिलेगा, कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, कब मिलेगा, ये सब प्रिडिक्ट करना काफी मुश्किल था। इसलिए जैसे ही कुछ खाने का उनके हाथ लगता तो उनकी पार्टी हो जाती थी, यानी कि फिस्टिंग, और तब वो अच्छे से खा लेते थे और अपने अंदर इस एनर्जी को स्टोर कर लेते थे ताकि अकाल आने पर उस स्टोर की हुई एनर्जी को वो यूज कर सकें। तो उनकी लाइफ कुछ ऐसे चलती थी कि खाना स्टोर करना, उसके साथ साथ बर्न करना और फास्ट करना। उसे समय उस समय ना ही पीसीओडी था, ना ओबेसिटी, ना बेली फैट, ना हार्मोनल चेंजेस। जैसे जैसे खाने की अवेलेबिलिटी और ऑप्शंस बढ़ने लगे, ये सभी मेडिकल प्रॉब्लम्स भी शुरू हुई। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आज हमारे पास खाने के लिए काफ़ी सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। इसलिए पहला मील खत्म नहीं होता कि हम अगले मील की तैयारी करने में लग जाते हैं और कई बार तो हमें भूख भी नहीं लग रही होती है, लेकिन तब भी हम खाना खा लेते हैं। यानी कि हम अपने शरीर को ज़रूरत से ज़्यादा खाना दे रहे होते हैं और रेस्ट कर रहे होते हैं, यानी कि ना ही कैलोरीज बर्न हो रही होती हैं और ना ही हम फास्टिंग पर जाते हैं। और अब हम भूख के लिए नहीं, बल्कि अपने बल्कि अपने मन के लिए, क्रेविंग्स के लिए, यानी हर मौके पर हम सिर्फ खाते ही रहते हैं, यानी कि खाने की डिमांड बढ़ती ही जा रही है और हमारी लाइफस्टाइल सेडेंट्री हो गई है, क्योंकि अब इस साइकिल में सिर्फ ईट और स्टोर हो रहा है, ना ही ढंग से बर्न हो रहा है और ना ही फास्ट हो रहा है। इसलिए फैट हमारे शरीर में स्टोर होता रहता है और बॉडी के ग्लाइकोजन स्टोर्स भरते जाते हैं। ओबेसिटी इंक्रीज हो रही है और बेली फैट बढ़ रहा है। अब इसका एक ही सॉल्यूशन है कि हम अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ब्रेक दें और ज़्यादा से ज़्यादा कैलोरी ज़्यादा से ज़्यादा कैलोरी रोज़ाना बर्न करें। इसके लिए आप इंटरमिटेंट फास्टिंग का तरीका अपना सकते हैं, जिसमें ईटिंग और फास्टिंग दोनों इंक्लूड होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने बेली फैट को कम करना चाहते हैं तो इसका अल्टीमेट सॉल्यूशन यही है कि हमें अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ब्रेक देना होगा और हमें ऐसा करने की आदत डालनी होगी। बहुत सी स्टडीज में ऐसा प्रूव भी हुआ है कि फास्टिंग से बेली फैट तो कम बेली फैट तो कम होता ही है, साथ ही डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी बहुत सारी बाकी समस्याएँ भी दूर होती हैं।
फास्टिंग करने से बॉडी में इन्फॉर्मेशन कम होता है और बॉडी के अंदर मौजूद डेड और डैमेज सेल्स दूर होते हैं। ये एंटी एजिंग की तरह काम करता है और स्टडीज़ से ये बात प्रूव हुई है कि फास्टिंग की मदद से लोगों की न सिर्फ़ हेल्थ कंडीशन इंप्रूव हुई है, बल्कि उन्हें और भी कई सारी चीज़ों में सुधार महसूस हुआ है। इसलिए फास्टिंग एक ऐसा पावरफुल टूल है जिससे आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स दूर हो सकती हैं बिना किसी खर्च के और बिना किसी को कोई फ़ीस दिए। इसलिए आप ये कोशिश कीजिए कि समय समय पर अपने समय समय पर अपने सिस्टम को ब्रेक देते रहिए और जितना आपकी बॉडी अलाउ करे, उतना अपने शरीर को फास्टिंग रखने की कोशिश करें। Number two, hormonal belly fat. ये कई वजह से होता है, जैसे पीसीओडी, मेनोपॉज, थायराइड, स्ट्रेस या रेगुलरली प्रोसेस्ड खाना खाने से। इन वजहों से हमारे हार्मोन इम्बैलेंस होते हैं, जिस वजह से हमारा बेली फैट बढ़ने लगता है। इसलिए इसे हार्मोनल बेली फैट भी कहा जाता है। इस दौरान कार्टिसोल यानी कि स्ट्रेस हार्मोन ज़्यादा रिलीज़ होने लगता है और बहुत सारी स्टडीज़ में ये प्रूव हुआ है कि ये हार्मोन बेली फैट बढ़ने का एक बहुत बड़ा कारण है। अगर हमारे शरीर में कार्टिसोल हार्मोन काफ़ी समय तक बढ़ा हुआ रहता है तो यह और भी बहुत सारी बीमारियों का कारण बनता है। और इस तरह के बेली फैट को कम करने के लिए अल्टीमेट सॉल्यूशन है हार्मोन्स को बैलेंस रखना, जिसके लिए हेल्दी लाइफस्टाइल होना ज़रूरी है। हेल्दी लाइफस्टाइल होने का मतलब है रोज़ाना एक्सरसाइज करने का रूटीन बनाना, क्लीन डाइट लेना, प्रॉपर स्लीप रूटीन को फॉलो करना और मेडिटेशन करना। अगर आप इस लाइफस्टाइल को फॉलो करेंगे तो धीरे धीरे करके आपका बेली फैट कम होने लगेगा और एक महीने के अंदर ही आपको अपने अंदर चेंजेस, आपको अपने अंदर और एक महीने के अंदर ही आपको अपने इंचेस कम होते हुए दिखाई देने लगेंगे। ये सभी सॉल्यूशन परमानेंट हैं और सेफ़ हैं। Number three, genetic belly fat. अगर आपकी बाकी की बॉडी के कंपैरिजन में वेस्ट के आसपास फैट ज़्यादा है, अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में भी एब्डोमिनल ओबेसिटी रही है, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका ये बेली फैट जेनेटिक हो। हमारे शरीर में हमारा फैट किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ये काफ़ी हद तक हमारे जीन्स पर डिपेंड करता है। कुछ लोगों के केस में उनके वेस्ट के अराउंड ज़्यादा फैट जमा होता है और इस तरह के फैट को कम करना मुश्किल होता है। फिर हम चाहे कितनी ही एक्सरसाइज क्यों ना कर लें, ये फैट कम होने का नाम ही नहीं लेता। हाल ही में एक स्टडी हुई है जिस दौरान एक हफ़्ते तक लगातार कुछ लोगों को रोजाना चार घंटे कंटिन्यूअस एप्स एक्सरसाइज करवाई गई, लेकिन तब भी उनका पेट कम नहीं हुआ। तो इस इनहेरिटेड बेली फैट का क्या सोल्यूशन है? क्योंकि आप अपना जेनेटिक मेकअप तो बदल नहीं सकते, लेकिन आप अपनी लाइफस्टाइल को ज़रूर सुधार सकते हैं। ऐसे लोगों को दूसरों के कंपैरिजन में ज़्यादा मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन एक अच्छे लाइफस्टाइल को फॉलो करने से आपका काफ़ी फ़ायदा होगा। आपके लिए कार्डियो एक्सरसाइज जैसे कि रनिंग, साइकिलिंग काफ़ी हेल्पफुल है और जब आप वर्कआउट करें तो सिर्फ़ एप्स की जगह ओवरऑल स्ट्रेंथ पर फोकस करें और हर एक्सरसाइज को करते वक्त अपनी एप्स मसल्स को एंगेज रखें। ऐसा करने से आपका बेली फैट मोबिलाइज होगा और आप चाहें तो किसी फिटनेस ट्रेनर एक्सपर्ट की सलाह भी ले सकते हैं। वर्कआउट के अलावा पूरे दिन अपने आप को एक्टिव रखें और जितना हो सके अपनी बॉडी को मूव करें। इसके साथ साथ अगर आप हेल्दी डाइट लेते हैं तो आपका बेली फैट दूर हो सकता है।
तो भले ही आपका बेली फैट आपकी खराब लाइफस्टाइल की वजह से हो, हार्मोनल हो या फिर जेनेटिक हो, इसे कम करने का अल्टीमेट सॉल्यूशन है ओवरऑल हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करना। और इन बातों को खास तौर पर ज़रूर ध्यान रखें कि सबसे पहले एक्सरसाइज करने का अपना एक रूटीन बनाएँ, क्लियर डाइट लें, मेडिटेशन करें, प्रॉपर स्लीप पैटर्न फॉलो करें, अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ब्रेक देते रहें, जितनी कैलोरीज आप ले रहे हैं उससे ज़्यादा कैलोरीज को बर्न करें, कार्डियो एक्सरसाइज जैसे कि रनिंग और साइकिलिंग को अपने डेली रूटीन में शामिल करें, वर्कआउट करते समय ओवरऑल स्ट्रेंथ ट्रेनिंग पर ज़्यादा फोकस करें और एक्सरसाइज करते समय अपने एब्स मसल को ज़्यादा से ज़्यादा एंगेज रखने की कोशिश करें। और अगर आप इन सभी टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपको तो आपको ना कभी किसी सप्लीमेंट की या फिर किसी सर्जरी की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों।